दो EFT के act है, section 14 है और दूसरा 15 है, service matter की definition दी हुई है और subjection कैसे आता है वो भी दिया, वो define किया हुई, service matter section 3.0 है, जिसके अंदर promotion से लेके, posting order सो छोड़ करके, और summit trial कुछ, एक दो जिसमें dismissal मिला है, उसको नहीं आप कर सकते, तो इस तरह के कुछ limitation restriction जिसमें वो high code जा सकता है, ऐसा नहीं है, तो यह करने के पहले क्या होता है, कि वो एक application बहुत ही अच्छा format बनाया हुए EFT ने, उस application को उसी format के तरह डाल दते है, डालने के बाद क्या होता है, काउंटर एफडेविट जाहर बात है, जब आप डालते हैं, तो उसमें interim relief की भी बात होती है, आपको आपका case देख करके interim relief के लिए आपको हेर भी कर सकता है, हेर करने के साथ दूसरी party को counter के लिए बोल सकता है, counter मिलने के बाद hearing जल्दी होती है, अगर counter डाल दिया और counter के बाद rejoinder नहीं डालना है, तो case come for final hearing, final hearing में एक-दो दिन और से बाद के case लाते हैं, तो मतलब इसमें ज